हेलो फ्रैंट्स आज मैं बनाने जा रही हूँ लोकी की वर्फी आज मैंने जो लोकी है उसको ग्रीस कर दिया है अब मैं इसको कुकर में डालूंगी और कुकर को दो सीपी में आने दूंगी इसके बाद में इसकी वर्फी बनाऊंगी अब मैं इसको कुपकर में लगवग दो या तीम स्टीम आने दूँगी उसके बाद में मैं वर्फी बनाना सुरू करूँगी तब तक मैं नारिल को चौप कर लूँगी अब मैं बर्फी को बनाने के लिए नारीर को ग्रीस करूँगी इसको मैं ग्रीस करके परलाई प्यार करके रख दूँगी अब मैं दो स्टीम और आने दूँगी उसके बाद मैं करूँगी मैं गैस को बंद अब मैं इसमें डालूंगी एक चममच गी देशी गी है और इसके अंदर जो मैंने लॉकी ग्रेट करके रखी दी कुपकर में वाइल करके उसको फ्राइ कर दूंगी अब में डालूंगी इसमें पॉड़ दूद जो मैंने मार्केट से लिया है इतनों सा डालूंगी अब इसको अच्छे से इसमें मिलाओंगी और इसको चलाते जाओंगी जब तक यह अच्छे से मैसना हो जाए मिलाते जाओंगी इसको उसके बाद में मैं डालूंगी इसमें चिन्नी यह हमारा मिक्स हो चुका है अब मैं डालूंगी इसमें चिन्नी अपने स्वाद के नुसार डाल सकते हैं अब मैं इलाची भाबर डालूंगी इसमें जो म differenti क्का उठके रखते है था मतरी की तो जब तक यह पानी सोखना में तब तक मैं इसको बिलते रहूंगी जब हमारा गरी ग्रीस करके रखी है उसको डालूँगी इसको हलका सा लगने जूँँगी और गुमाते जाओंगी और जब यह सारा पानी अब जोर कर लएगा उसके बाद में गैस की फ्लेम बंद करूँगी और करूँगी मैं इसकी फ्लेटिंग अब यह हमारी बर्फी बन चुकी है अब करूँगी मैं इसकी फ्लेटिंग अब मैं इसको प्लेट में डाल दूँगी ठंडा होने के लिए और उसके बाद में इसके पीस कट करूँगी इसको ऐसे बराबर कर दूँगी ताकि यह हमारी पीस खोड़े मोटे मोटे हो इसको मैं बराबर सेप दे दूँगी फिर रख दूँगी इसको फ्रीज में कम से कम एक घंटा इसको फ्रीज में रखूँगी ताकि यह अच्छे से जाम हो जाए और फिर यह हमारी बर्फी ब बताना मुझे कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी अब हमारी वर्फी रेडी हो चुकी है जाम होके यह देखिए कैसी बनी है बहुत ही टेस्टी और यमी बनी है आईए हम सब इसको खाते हैं थैंक यू